हेलो नमस्कार जय हैं दोस्तों तो कल एक पीडियाप जारी हुई थी जिसमें जो 11 तारिश से जो इतने सेलेक्टेड कंडिडर थे उनकी कटॉफ के बारे में बताया गया था कि फाइनल मेरिट की कितनी जाई है जैसे कि मैंने लिख भी रखा है कि क्या हुआ है तो फाइनल मे इसमें जो वेटिंग होगी वेटिंग कितने कंडिडेट हैं जो कौन सी कटोफ के आसपास रहेंगे वह जो वेटिंग के लिए इंतजार कर सकते हैं तो मैंने जो एनलेसिस के हैं इसमें देखा है कि जो वेटिंग जो है सोरी यह जो फाइनल मेरिट यह बढ़िए जलता लगा तेरा नमबर कठो बढ़ गई कैसे बढ़ी पता नहीं इसमें तेरा नमबर उड़ाई गी तो एस्टी की जो मेल की कठोपती वो 98 है पीडिया प्लस तीस करें तो हम 131 28 पाते हैं 128 और यह कठोब 141 आप खुद घठा सकती हो जोड़ सकती हो लगबक तेरा नमबर के आसपाद स्टी की कठोप बढ़ गई भाई अब आप फूचेंगी कि सर यह बताए कि कितने नमबर कम रहने पर हमारे जो वेटिंग है उसका चांच बढ़ता है तो भया देखो वेटिंग तो है अब जिससे कितने नमबर कम है समझो अगर मानलो आप एक आधिर नमबर से रह रही हूं मानलो आपका एक नमबर है या पॉइंट पांच है या डेर्ड नमबर है यहां तक कि लगभग दो नमबर वाले का भी चांच बन सकता है लेकिन ऐसी में जो चोकने वाले जल में सिर्फ श डेर्ड नमबर सोस्ट है क्यां पॉइंट पांच से लेकर घ्र नमबर तक आपके अगर जोडने के बाद में जैते हैं कि अगर इतने नमबर मेरे और होटे सब्लैते हैं और आपकी कटूप 182 कुछ टो आपहई साब आप बिम्टुल वेटिंग के लिए परवल रावयदार हो अधे लिए प्रबल दावेदार हो अगर एस अवकिस्टि बन रही है ऐसी में तो भाई या डेड़ से दो भी लग सकता है कुई कटोब बहुत कम गई यह तो डेड़ से दो वाला प्यूर स्टि में तो वाजी मार सकता है वैटिंग में तेरा नुमर कटोब बढ़ी है तेर और बटालेंस या जिला कुछ यूनिट के बार में जाना है तो आप नेचे कमेंट कर देना और चैनल को लाइक सायर एंड सब्सक्राइब जूरू कर देना और ऐसे ही इन्फोर्मेटिक वीडियो देने के लिए तो थेंक यू जैहिन दोस्तो दन्यवाद